सब्सक्राइब कीजिए GyanOK चैनल को और गवर्नमेंट जॉब्स, गवर्नमेंट स्कीम और रिजल्ट से रिलेटेड अपडेट का नोटिफिकेशन पाएँ सबसे पहले और सबसे तेज।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल GyanOK में। तो दोस्तों, Kendriya Vidyalaya Admission से संबंधित जो सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं कक्षा एक के दाखिले से संबंधित, ये पांच सवाल जो सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। आप जो कमेंट बॉक्स में पूछते हैं तो सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछे जाते हैं वो कौन कौन से सवाल हैं और उन सवालों के जो जवाब हैं वो इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है जो प्रश्न वो है, कक्षा पहली के दाखिले कब होंगे। दो हज़ार इक्कीस में केंद्रीय विद्यालय के कक्षा एक के जो दाखिले होंगे कब शुरू होंगे। तो जी हाँ, ये सवाल सबसे ज़्यादा पूछा जाता है। और हम आपको बता दें कि जो पहली कक्षा के दाखिले हैं वो ऑनलाइन होते हैं और मार्च के एंड में वो शुरू हो सकते हैं। इसके लिए पहले kvs के द्वारा एक नोटिफिकेशन निकाला जाएगा और एक शेड्यूल निकाला जाएगा, उसके बाद आप जो है ऑनलाइन आवेदन इसके लिए कर सकते हैं। तो दोस्तों, मार्च के महीने के अंत में ही जो आपके ऑनलाइन दाखिले होते हैं ये हमेशा मार्च में ही शुरू होते हैं। और क्योंकि दो हज़ार बीस में कोरोना की वजह से दाखिले में बहुत सारी अड़चने आई हैं और दो हज़ार बीस में इसकी जो शुरुआत हुई एडमिशन की दाखिले की काफ़ी देरी से शुरू हुई, लेकिन इस साल जो है अब ये जल्दी शुरू हो सकता है और मार्च के एंड में जो है ये शुरू हो सकता है। तो दोस्तों, अब आपका जो दूसरा सवाल है, आप सबसे ज्यादा जो पूछते हैं वो ये है कि कक्षा पहली में दाखिले के लिए बच्चों की उम्र क्या होनी चाहिए। तो हम आपको बता दें कि जब भी उम्र का हिसाब लगाया जाता है तो वो जिस साल दाखिले होने वाले होते हैं उसकी इकतीस मार्च को ध्यान में रखकर लगाया जाता है। इकतीस मार्च उसकी कट ऑफ होती है। तो क्योंकि दोस्तों दो हजार इक्कीस बाईस शैक्षणिक सत्र है, इसलिए इकतीस मार्च दो हजार इक्कीस को कट ऑफ डेट मान के बच्चों की उम्र का आकलन किया जाएगा। तो कक्षा पहली में दाखिले के लिए बच्चों की उम्र इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस को कम से कम पाँच वर्ष होनी चाहिए और वो सात वर्ष से अधिक नहीं होना चाहिए। मतलब कि पाँच वर्ष से ज़्यादा और सात वर्ष से अधिक उम्र बच्चे की नहीं होनी चाहिए कक्षा एक के दाखिले के लिए दो हज़ार इक्कीस बाईस में जो दाखिले होंगे। अब सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला अगला जो सवाल है कि Kendriya Vidyalaya Admission के लिए कागजात जो चाहिए होते हैं, कौन कौन से कागजात हैं जिनकी ज़रूरत पड़ेगी कक्षा एक में दाखिले के लिए। देखिए, यदि आप सामान्य श्रेणी से हैं, जनरल कैटेगरी को आप बिलोंग करते हैं और आपका बच्चा जनरल कैटेगरी के थ्रू एडमिशन लेने जा रहा है तो आपको मुख्यतः तीन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ती है। पहला, बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र यानी कि बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट। दूसरा, घर के पते का एड्रेस प्रूफ, वो माता पिता में से किसी एक के नाम का होना चाहिए। और तीसरा, जिस बच्चे का एडमिशन होने जा रहा है उसका एक पासपोर्ट साइज फोटो। कई बार ऐसा होता है कि केंद्रीय विद्यालय वाले बच्चे की पिछली क्लास की रिपोर्ट कार्ड भी मांग लेते हैं, लेकिन जरूरी नहीं है कि सभी केंद्रीय विद्यालय वाले आपके बच्चे की रिपोर्ट कार्ड मांगे। आमतौर पर तीन कैटेगरी के ही कागजात जनरल कैटेगरी को चाहिए होते हैं, जो हमने यहाँ इस वीडियो में आपको बताए हैं। पहला, एड्रेस प्रूफ, माता पिता दोनों में से किसी एक के नाम का। दूसरा, बच्चे का बर्थ सर्टिफिकेट। तीसरा, बच्चे की पासपोर्ट साइज फोटो। लेकिन यदि आपका बच्चा किसी कैटेगरी के माध्यम से एडमिशन लेने जा रहा है तो आपको उस कैटेगरी से संबंधित कागजात की जरूरत पड़ेगी। जैसे कि माना आपकी बिटिया सिंगल गर्ल चाइल्ड कैटेगरी के थ्रू एडमिशन लेने जा रही है तो उससे संबंधित कागजात आपको देने होंगे। और यदि आपका बच्चा आर टी ई कैटेगरी के माध्यम से जा रहा है, जिसमें S C, S T, O B C non creamy layer category के अंतर्गत तो आपको इसमें कास्ट सर्टिफिकेट की जरूरत पड़ेगी। यदि दिव्यांग बच्चा है तो किसी सरकारी अस्पताल से डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट बनाने की आवश्यकता आपको होगी। मतलब जिस भी कैटेगरी का बच्चा है, यदि बच्चा गवर्नमेंट एम्प्लॉय का बच्चा है, उस कोटे से यदि बच्चे का दाखिला मिलने जा रहा है तो उससे संबंधित सर्विस सर्टिफिकेट की आपको आवश्यकता पड़ेगी। तो जो भी कैटेगरी है, यदि बच्चा सामान्य कैटेगरी के अलावा किसी और कैटेगरी का है तो उससे संबंधित सभी कागजातों की आवश्यकता आपको पड़ेगी। साथ ही बाकी जो तीन कागजात आपको बताए गए हैं उनकी जरूरत आपको पड़ेगी ही, चाहे किसी भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो। चौथा सवाल है कि ऑनलाइन फॉर्म किस वेबसाइट से भरे जाएंगे। कक्षा एक के लिए जो ऑनलाइन फॉर्म भरे जाते हैं वो कौन सी वेबसाइट से भरे जाते हैं। तो जैसे कि स्क्रीन पे आप एक वेबसाइट का नाम देख रहे हैं, K V S online admission dot K V S dot G O V dot in. ये वेबसाइट है केंद्रीय विद्यालय की। इसमें आप कक्षा एक के लिए ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे और जब इसका नोटिफिकेशन आएगा, शेड्यूल आएगा, तो ये वेबसाइट जो है आप एक्सेस कर पाएंगे। और आज का पांचवा सवाल बहुत से पेरेंट्स पूछते हैं, क्योंकि बहुत से पेरेंट्स जो प्राइवेट नौकरी में हैं या फिर अपना बिजनेस करते हैं, व्यापार में हैं या फिर गैर सरकारी किसी संस्था से जुड़े हुए हैं, वो ये सवाल करते हैं कि हम सरकारी नौकरी से नहीं जुड़े हैं तो क्या हमारे बच्चे का केंद्रीय विद्यालय में दाखिला नहीं हो सकता है? तो जवाब है बिल्कुल हो सकता है। ऐसा नहीं है कि केवल सरकारी संस्था से या सरकारी जॉब वाले जो अभिभावक हैं उन्हीं के बच्चों का दाखिला, उन्हीं के बच्चों का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय में हो। केंद्रीय विद्यालय में हर साल हजारों की संख्या में बच्चों का दाखिला होता है जो कि सामान्य कैटेगरी के अंतर्गत आते हैं। अगर आप प्राइवेट नौकरी करते हैं तो आपको केंद्रीय विद्यालय में अपने बच्चे का दाखिला कराने के लिए आवेदन प्रक्रिया है वो आपको पूरी करनी है और इसका जो पूरा प्रोसेस है। तो दोस्तों अगर आप प्राइवेट जॉब करते हैं, प्राइवेट नौकरी करते हैं तो आपको केंद्रीय विद्यालय एडमिशन की जो प्रक्रिया है उसे फॉलो कर लेना है और आप अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय में करवा सकते हैं, चाहे आप सरकारी नौकरी करते हैं या फिर प्राइवेट नौकरी करते हैं। सभी के लिए ये एक जैसी प्रक्रिया है और सभी को अपनी अपनी कैटेगरी में एडमिशन मिलता है। तो दोस्तों ये पांच सवाल जो कि आज की इस वीडियो में हमने आपको बताए, ये बहुत सारे जो सब्सक्राइबर हैं या जो अभिभावक हैं जो कि अपने बच्चे का एडमिशन केंद्रीय विद्यालय में करवाना चाहते हैं, उन्होंने ही हमसे ये पूछे हैं और ये जो आंसर हमने बताए हैं ये केंद्रीय विद्यालय की वेबसाइट है उस पर नोटिफिकेशंस हैं, उनके जो पिछले सालों के जो गाइडलाइंस हैं उन्हीं के आधार पर हमने आपको बताए हैं। तो दोस्तों केंद्रीय विद्यालय एडमिशन से संबंधित अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, आपकी पूरी सहायता की जाएगी, आपके कमेंट का रिप्लाई किया जाएगा। और इसी तरह की जानकारी पाने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर इसी तरह की एक और नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।